मुख्य संसदीय सचिव सुंदर सिंह ठाकुर ने कहा है कि कुल्लू जिला में बाढ़ प्रभावितों को राहत प्रदान करने के लिए प्रदेश सरकार प्रयासरत है, जबकि विपक्ष धरातल पर कहीं नजर नहीं आ रहा है। उन्होंने कहा कि त्रासदी के समय जहाँ उन्हें लोगों की सेवा करनी चाहिए थी, वहीं विपक्ष राजनीति कर रहा है। उन्होंने कहा कि जिला में प्रभावितों को अब तक पाँच करोड़ रुपए की राहत राशि दी जा चुकी है। सुंदर सिंह ठाकुर ने बताया कि जहाँ पहले बारिश और बाढ़ से प्रभावित परिवारों को पाँच और दस हजार रुपए की राशि फौरी राहत के तौर पर दी जाती थी, वहाँ अब पचास हजार और एक लाख रुपए की राशि बांटी जा रही है। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा प्रभावित लोगों के जीवन यापन के लिए उचित कदम उठाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि विपक्ष इस त्रासदी के समय प्रभावितों की सेवा के लिए सहयोग करे।
देखिए, अभी घर द्वार पहली बारी है कि माननीय मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी की सरकार, जिसमें कि किसी व्यक्ति का अगर सामान बह जाता है, किराएदार का सामान बह जाता था तो उसे पाँच हज़ार रुपये दिया जाता था। आज उनको पचास हज़ार दिया जा रहा है। किसी के घर के अंदर पानी घुसता, पार्शल डैमेज होता था, उन्हें दस हज़ार दिया जाता था। आज उन्हें एक लाख रुपए दिया जा रहा है और घर द्वार पे दिया जा रहा है, जो है संवेदना को राहत के साथ जोड़ा है। मेरा विपक्ष से अनुरोध है, मेरा विपक्ष के बंधुओं से अनुरोध है, ये राजनीति करने का वक्त नहीं है। राजनीति करनी होगी, हम खुले मंच पे उनके साथ हम वाद विवाद करने को तैयार हैं। आ तो जनता की सेवा कीजिए।